नमस्ते दोस्तों। दोस्तों, देहरादून में फ़िलहाल आप जानते होंगे कि आंदोलन चल रहा है और फ़िलहाल सभी आंदोलन कर रहे हैं, जैसे कि बीएड के candidate, DIET DElEd and NIS DElEd सब कर रहे हैं आंदोलन और लगातार तीन चार दिन से आंदोलन में बैठे हुए हैं। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ जो जो ये वीडियो देख रहा है और जो बीएड के कैंडिडेट हैं या डीएलएड के कैंडिडेट्स हैं, तो ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग आंदोलन में आइए। देखिए, जितना ज़्यादा आप लोग आंदोलन में भाग लेंगे उतना ही इस भर्ती की जल्दी पूरी होने की संभावना बढ़ जाएगी। ठीक है, आंदोलन में आने का मतलब ये नहीं है कि सिर्फ आप अपने आप आ रहे हैं, अपने साथ अगर किसी और को भी ला सकते हैं तो लाइए। ठीक है, क्योंकि ये जो भर्ती है सिर्फ एक पे डिपेंड नहीं है। एक कोई भी बच्चा अगर इस भर्ती में होता है तो उसके फैमिली मेम्बर्स पे भी इसका असर पड़ता है। यानी कि कोई बच्चा परेशान हो रहा है तो उसके फैमिली मेम्बर्स भी परेशान हो रहे हैं इसी भर्ती के कारण, तो उनको भी आना चाहिए। ठीक है, आप अपनी फैमिली के साथ आइए, भले ही यहाँ आंदोलन में, लेकिन इसमें भाग ज़रूर लीजिए। और कल N I S D L के जो कैंडिडेट हैं उन्होंने भी आंदोलन शुरू किया, लेकिन बीएड और N I S D L का जो आंदोलन है वो थोड़ा उग्र आंदोलन हो रहा है और मुझे ऐसा लगता है वही फ़िलहाल के लिए थोड़ा अच्छा आंदोलन है। एन आई एस के जो आंदोलन हो रहा है उनका कहना है कि हम कोई ऐसा आंदोलन नहीं करेंगे, उग्र आंदोलन नहीं करेंगे, लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए। और एक बात और कि इस समय देखिए, ये जो भर्ती है ये सॉल्व तो सिर्फ कोर्ट के माध्यम से ही होगी, तो आपस में झगड़ने का कोई फ़ायदा नहीं है, चाहे एन आई एस के हों या बीएड के हों या डीएलएड के, कोई आपस में कोई फ़ायदा नहीं होगा आपको झगड़ने का। आप लोगों को इस समय एक होके आंदोलन करना पड़ेगा। ऐसे नहीं कि एक टुकड़ी कहीं और आंदोलन कर रही है, कुछ कहीं कर रहे हैं, ऐसे नहीं, सब मिलके आंदोलन करिए। इससे क्या होगा, संख्या बढ़ेगी, आंदोलन में ज़्यादा से ज़्यादा कैंडिडेट आएंगे तो ही इस भर्ती को जल्दी निपटाने की सरकार कोशिश करेगी। ठीक है, क्योंकि जो ऐसे मुद्दे होते हैं सरकार उनको दबाना चाहती है, लेकिन जब भीड़ ज़्यादा हो जाती है तो सरकार को मजबूरी में कुछ ना कुछ करना ही पड़ता है। बारह तारीख को कह रहे हैं कि महाआंदोलन होगा। अभी फ़िलहाल ये सब आंदोलन में ही बैठे हैं। अब इनका कहना ये है कि ये लोग जाएंगे नहीं जब तक इन लोगों को, क्योंकि देखिए इससे पहले भी आंदोलन हुआ था लास्ट मंथ, और जब कैंडिडेट्स को ये कह दिया गया था कि जल्दी इसका फैसला हो जाएगा तो वो चले गए थे। तो इस बार भी एक ऐसे ही कुछ कहने से नहीं होगा कि कैंडिडेट को कह दिया जाए, जब तक कुछ ऑर्डर नहीं आता है, कुछ लिखित में ऑर्डर नहीं आता है गवर्नमेंट का, तब तक यहाँ की गवर्नमेंट पे आपको भरोसा करने की कोई ज़रूरत नहीं है। दूसरी बात यह है कि मैक्सिमम बंदे नहीं होंगे इस आंदोलन में, तो आंदोलन देखिए कोई भी कैंडिडेट है वो ज़्यादा कितने दिन यहाँ बैठ जाएगा, ठीक है। तो ऐसा हो सकता है कि कुछ लोग जा रहे हैं तो कुछ नए भी आ जाएं आंदोलन में। ज़्यादा से ज़्यादा कैंडिडेट को यहाँ आना ज़रूरी है। तीनों N I S D El Ed, B Ed candidates and डाइट डीएलएड कैंडिडेट्स को एक मंच में बैठ के आंदोलन करना ज़रूरी है, ऐसे नहीं कि अलग अलग कर रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ एकता दिखाने का समय है, फाइनल डिसीजन कोर्ट ही देगा, ठीक है। तो आपस में लड़के कोई फ़ायदा नहीं है, अधिक से अधिक कैंडिडेट को मिलके इस भर्ती को पूरी कराने की मांग करनी ही चाहिए। फ़िलहाल यूके पीसीएस और यूके ट्रिपल एस सी में कई पद निकले जा रहे हैं, लेकिन एक बात मैं आपको बता दूं, ये जो फॉर्म आप अब भरोगे इनके एग्ज़ाम फिर छः महीने बाद होंगे, कोई इतनी डेट नहीं होती है। और <clears throat> यूके पीसीएस के एग्ज़ाम तो डेढ़ डेढ़ दो दो साल तक चल जाते हैं, तो उनका कोई इतना भरोसा नहीं है। अभी फ़िलहाल सरकार कैंडिडेट को लुभाने के लिए नई नई विज्ञप्तियाँ निकाल रही है, वो तो चलती रहेंगी विज्ञप्तियाँ, फिर कुछ धांधली हो जाती है विज्ञप्तियों में। सबको पता है कि उत्तराखंड में कैसे भर्तियाँ होती हैं, नाइन्टी नाइन परसेंट पेपर यहाँ लीक हो जाते हैं उत्तराखंड में। आप किसी भी डिपार्टमेंट को उठा के या कि यहाँ तक कि पीसीएस का एग्ज़ाम भी लीक हो जाता है। तो छोटे मोटे एग्ज़ाम तो गारंटीड है, होते ही हैं, तो उनका ज़्यादा भरोसा है नहीं, ठीक है। और जो पीआरटी के लिए जिन्होंने फॉर्म भरे हैं उनकी ज़िम्मेदारी सब कैंडिडेट्स की है वहाँ जाने की। साथ में अपने पेरेंट्स को लेके आइए, अपने भाई बहनों को लेके आइए, लेकिन आइए वहाँ पे, क्योंकि ये सिर्फ एक घर में एक बंदे का मामला नहीं है, पूरी फैमिली अफेक्ट होती है इससे, ठीक है। अगर किसी परिवार में एक बच्चे की नौकरी लग जाएगी तो सारा परिवार खुश हो जाता है इससे, ठीक है, यानी कि सबका एक सहारा बन जाता है। तो फिर आपको ऐसा करना है दोस्तों कि अब पीछे हटने का समय नहीं है। गर्ल्स को अधिक से अधिक यहाँ भर्ती में भाग लेना ही पड़ेगा, क्योंकि उत्तराखंड में 90 परसेंट से ज़्यादा गर्ल्स ही बीएड कोर्स करती हैं, ठीक है। तो अब यहाँ जब आंदोलन की बारी आ रही है तो यहाँ पीछे हटने की ज़रूरत नहीं है। नौकरी सबको चाहिए, अधिक से अधिक कैंडिडेट को मिलेगी नौकरी, उसके लिए आपको कुछ ना कुछ योगदान तो देना ही पड़ेगा। एटलीस्ट आप लोग वहाँ आइए, आंदोलन में भाग लीजिए, ठीक है, और गवर्नमेंट गवर्नमेंट में प्रेशर डालिए कि कोर्ट से इस भर्ती का निवारण जल्द से जल्द हो, तभी बहाली हो पाएगी, ठीक है। Thank you everyone.